नमस्कार बच्चों, भारत की स्वतंत्रता के लिए भारत माता के जिन सपूतों ने हस्ते हस्ते बलिदाम दिया, दुर्भागे से उन में से कई वीरों को देश भूल गया था। ऐसे ही एक होनहार क्रांतिकारी थे शिरी विश्नु गनेश पिंगले जी, देश की स्वतंत्रता के लिए शहीद होने वाले शिरी विश्नु गनेश पिंगले जी का जनम, 1888 इस्वी में महाराष्ट के पुने जिले में चिता पामन ब्राह्मन परिवार में हुआ था, शिक्ष बिचारों के प्रभाव में आ गई थे 1910 में जब विध्याले के संचालग के राजनितिक विचारों के कारण सरकार ने उस विध्याले को बन कर दिया तो 1911 में पिंगले जी उच तक्नीकी शिक्षापराप्त करने के लिए अमेरिका चले गए भारास से अमेरिका जाते समय पिंगले जी यह सोच कर गए थे कि सशस्त्र से ही दास्ता से देश आज़ाद हो सकता है वी अमेरिका में गदर पार्टी के सलस्था पर शिरी लाला हर दीयाल जी के संपर्क में आई वहां के सिटल विश्व विध्याले से इंजिनरिंग से सनातक करने के साथ साथ वे गदर पार्टी के प्रमुख कारे करता भी बन गए भारत की सेनाओं को क्रांती के लिए तयार करने के उदेशे से पिंगले जी और उनके बहुत से साथी काम गोटा मारूख नामक जहाद में बैटकर भारत पहुँचे उन्होंने नाम बदल कर देश की अलग अलग छामनियों की यात्रा की और भारतिय सेनिकों को अंग्रेजों के विरुद विद्रों के लिए तयार करने लगे उन्होंने कलकता में शिरीरास भिहारी बोची से भी मुलाकात की उस समय पंजाब, बंगाल और उत्तर परदेश में सैनिक करांटी का पूरा प्रबंद हो गया था किंतु एक गदार की गदारी के कारण सारी योजना विफल हो गई पिंगले जी को नादिर खान नामक एक वेक्ती ने गिरफतार करवा दिया गिरफतारी के समय उनके पास दस बंग थे उन पर मुकदमा चलाया गया और 17 नवंबर 1915 में सेंट्रल जे लहोर में उन्हें फांसी की सजा दे दी गई और इसके साथ ही भारत माता ने अपना एक मेधावी और सच्चा सबुत खो दिया लेकिन इतनी कम उम्र में भी वे अपनी अमिट चाफ इस देश के इतिहास पर छोड़ गई धन्यवाद